जालौर के सुराणा में छैल सिंह शिक्षक के द्वारा दलित छात्र इंद्र मेघवाल के द्वारा मटकी से पानी पीने को लेकर शिक्षक की पिटाई से छात्र का मौत का मामला देश में तूल पकड़ लिया है और न्याय के लिए पूरे भारत में आवाज उठने लगा। वहीं राजस्थान में सामंती लोगों के द्वारा शिक्षक के समर्थन में पंचायत किया जा रहा है, जिसका समर्थन भारतीय गोदी मीडिया कर रही है। जरा आप लोग सोचिए, जिस शिक्षक की पिटाई से दलित छात्र की मौत हो गया हो, उसके समर्थन में मीडिया फर्जी खबर छापकर अपराधी को हौसला बढ़ा रही है। प्रिंट मीडिया के दैनिक भास्कर अपने खबर में लिखता है, छत्तीस कौम के लोग एक साथ इकट्ठा हुए, लेकिन बहुजन समाज के लोग भी अब पीछे नहीं रहे। जैसे ही अखबार लोगों के हाथ में गया कि खबर आग की तरह फैल गया और सोशल मीडिया पर जमकर विरोध होने लगा। भास्कर अखबार को हाथ में लेकर लोग जलाने लगे और सोशल मीडिया पर हैशटैग boycott_DainikBhaskar चंद घंटों के अंदर ट्विटर पर नंबर वन पर ट्रेंड करा दिया। वहीं ट्विटर, फेसबुक और यूट्यूब पर लोग दैनिक भास्कर पर जमकर बरसने लगे, अखबार के न्यूज़ को ट्वीट करने लगे। हम बता दें कि पहले भी दैनिक भास्कर दलितों को कई बार अपमान कर चुका है। दलित पिछड़े नेताओं के बारे में उल्टा पुल्टा खबर छापते रहता है, जिससे लोगों में आक्रोश है। बहुजन मीडिया के कई पत्रकार ने भास्कर की खबर को पोस्ट करते हुए विरोध किया। प्रोफेसर दिलीप मंडल ने ट्वीट कर लिखा, दैनिक भास्कर को बताना चाहिए कि उसके टॉप सौ संपादकीय पदों पर एक भी दलित, आदिवासी और ओबीसी है या नहीं। छत्तीस कॉम के साथ साथ अपने संपादकों का नाम जारी करें। वहीं द न्यूज़ बिग के फाउंडर सुमित चौहान ने ट्वीट कर लिखा कि हम बहुजनों को बार बार समझाते हैं कि मनु मीडिया को देखना पढ़ना छोड़िए, दैनिक भास्कर जैसे मीडिया संस्थान आपके सबसे बड़ा दुश्मन है, इनका पूर्ण बहिष्कार करो। मेरे बहुजन समाज के लोगों, आप कब समझोगे? कब ऐसे घटिया मीडिया चैनलों, अखबारों का पूर्ण बहिष्कार करोगे? वहीं दूसरी ट्वीट में दिलीप मंडल लिखते हैं कि हम दैनिक भास्कर से जानना चाहते हैं कि छत्तीस कौम में कौन कौन है जो जालौर में अभियुक्त टीचर का समर्थन कर रही है और धारा 144 तोड़कर गैरकानूनी मीटिंग कर रही है। लिस्ट जारी हो छत्तीस जातियों की, क्या उनमें जाट, सैनी, मेघवाल, रैगर, गुर्जर, अहीर, मीणा आदि भी हैं? दिलीप मंडल फिर तीसरे ट्वीट में लिखते हैं, क्या आप छत्तीस कौमों का नाम बता सकते हैं?
जो दलितों के खिलाफ मीटिंग कर रही है। इस प्रकार ट्विटर पर हजारों ट्वीट किया जा रहा है जो 36 कौमों का नाम जानना चाह रहे हैं, लेकिन दैनिक भास्कर की औकात नहीं है 36 कौम का लिस्ट जारी करें, क्योंकि खबर झूठी छापी गई है। लेकिन सोशल मीडिया पर बहुजनों ने दैनिक भास्कर की लंका लगा दिया। Hashtag boycott_dainikbhaskar national trend number one पर करने लगा। बहुजनों ने आज इतनी ताकत बना ली है कि जब चाहे किसी भी चीज को सोशल मीडिया पर ट्रेंड करा सकता है।
अगर यह वीडियो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आप यह वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें और वीडियो शेयर ज़रूर करें। अपनी प्रतिक्रिया नीचे कमेंट बॉक्स में दें।